सब्जियों से भरपूर, एकदम टेस्टी और हेल्दी ये nasta आपको बहुत पसंद आएगा। तो अगर आपको समझ में नहीं आता कि सुबह के नाश्ते में क्या बनाएँ या फिर एक ही तरह का खाकर बोर हो गए हैं तो आज बनाइए ये रेसिपी जो बहुत जल्दी बन जाती है, खाने में बहुत ही क्रिस्पी होती है ऊपर से और अंदर से एकदम सॉफ्ट रहती है। साथ ही बनाने में भी बहुत ज़्यादा आसान है, एकदम झटपट वाली रेसिपी है। 10 से 15 मिनट में ये बन के तैयार हो जाती है और घर में जो बच्चे बड़े जो भी हैं सभी को ये बहुत पसंद आती है। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। तो सबसे पहले मैं बनाऊंगी यहाँ पे चटनी। तो यहाँ पे चटनी बनाने के लिए मैंने यहाँ पे कुछ रोस्टेड मूंगफली, साथ में ही चना दाल और उड़द दाल, तीनों को रोस्ट कर लिया था एक साथ, वो डाल देंगे। थोड़ा सा अदरक, थोड़ी सी हरी मिर्च ऐड कर देंगे। अब साथ में ही डाल देंगे यहाँ पे दो चम्मच फ्रेश दही, कुछ करी लीव्स और दो चम्मच डालेंगे डेसिकेटेड कोकोनट। अब साथ में टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डालेंगे और थोड़ा सा पानी डाल के ढक्कन लगा के इसे बढ़िया से पीस के तैयार कर लेंगे। और ये जो चटनी है ना, इसे आप तीन से चार दिन तक फ्रिज में स्टोर कर सकते हैं, ये बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगी। और ये वाली चटनी मेरी ऑल टाइम फेवरेट है। आप इसे इडली के साथ, बड़ा के साथ या फिर डोसे के साथ सर्व कर सकते हैं। तो चलिए यहाँ पे चटनी तो बनके तैयार हो गई है। अब फटाफट से लगा लेते हैं तड़का। तो यहाँ पे तड़का लगाने के लिए गैस पे हम रखेंगे एक पैन और पैन में हम डालेंगे एक चम्मच भर के cooking ऑयल। और जैसे ही ऑयल अच्छे से गर्म हो जाएगा तब इसमें हम डाल देंगे आधा चम्मच भर के राई दाना, साथ में ही थोड़ी सी हींग डालेंगे, दो सूखी लाल मिर्च डालेंगे और पाँच से छः डालेंगे यहाँ पे करी पत्ते। सभी को अच्छे से तड़का लेंगे और यहाँ पे गैस की फ्लेम जब बंद करेंगे ना तब हम डालेंगे हींग और सारे तड़के को उठाएंगे और इस तरह चटनी में डाल देंगे। अब सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे और यहाँ पे हमारी चटनी बनके बिल्कुल तैयार हो गई है। इसे उठा के हम साइड में रखेंगे और यहाँ पे मैंने ले लिए हैं एक कप भर के चावल, जिसे मैंने सिर्फ एक घंटे पहले ही भिगोया है। अब यहाँ पे ना चावल बहुत हल्का सा सॉफ्ट हो गया है। उसके बाद हम चावल को निकालेंगे और इस तरह जार में ट्रांसफ़र कर देंगे। अब साथ में ही इसमें हम डालेंगे एक से दो हरी मिर्च, थोड़ा सा यहाँ पे अदरक का टुकड़ा ऐड करेंगे और कुछ यहाँ पे हम दही ऐड करेंगे। तो यहाँ पे दही आपको बिल्कुल फ्रेश डालना है, दो से तीन चम्मच आप इसमें दही डाल दें। एक चम्मच भर के हम डालेंगे इसमें जीरा, साथ में ही टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डालेंगे और थोड़ा सा पानी डाल के इसे एकदम थिक पीस के तैयार कर लेंगे। तो यहाँ पे स्टार्टिंग में आपको बहुत ज़्यादा पानी ऐड नहीं करना है, इसका बैटर हमें थोड़ा सा थिक रखना है, बहुत ज़्यादा पतला नहीं करना है। तो अपना पानी ध्यान से डालिएगा, अगर ज़रूरत लगे इसे पीसने में तभी पानी ऐड कीजिएगा। और देखिए यहाँ पे बैटर हमारा बनके बिल्कुल तैयार है, एकदम स्मूथ सा है। बस इसी तरह का बैटर हमें चाहिए।
अब यहाँ पे सारे बैटर को हम एक बोल में ट्रांसफ़र कर लेंगे और उसके बाद ना इसे थोड़ा सा बढ़िया से फेंट लेंगे। तो यहाँ पे ना तीन से चार मिनट आप इसे बढ़िया से फेंट लीजिए और उसके बाद इसे ढक के रख दीजिए। पाँच से दस मिनट का इसे हम रेस्ट देंगे, तब तक हम सब्जियों को यहाँ पे चॉप करेंगे। तो फ्रेंड्स, ये वाली जो रेसिपी है ये बहुत बहुत आसान है बनाने में, लेकिन खाने में बहुत ही ज़्यादा बढ़िया लगती है। चावल की वजह से ना ऊपर से एकदम क्रिस्पी बनती है और अंदर हम करेंगे इसमें सब्जियों की स्टफिंग, तो उसकी वजह से अंदर से काफ़ी सुपर सॉफ्ट रहती है। तो आप इसे ना एक बार ज़रूर बना के देखिएगा, मुझे पूरी उम्मीद है कि आपको ये रेसिपी ज़रूर अच्छी लगेगी। तो चलिए अब कर लेते हैं सब्जियों को कट। तो यहाँ पे मैंने एक प्याज लिया है, साथ में ही एक छोटा सा टमाटर, आधा शिमला मिर्च और आधी मैंने यहाँ पे ली है गाजर। थोड़े से यहाँ पे अदरक लेंगे और एक हरी मिर्च। अब यहाँ पे ना सारी चीज़ों को बिल्कुल फाइन चॉप करके तैयार कर लेंगे। वैसे इसमें स्टफिंग आप अपने अकॉर्डिंग कर सकते हैं, आप इसमें आलू की स्टफिंग भी कर सकते हैं, वो भी बहुत ज़्यादा अच्छी लगती है। तो यहाँ पे देखिए सारी सब्जियों को मैंने बिल्कुल फाइन चॉप कर लिया है और जो गाजर है ना उसे इस तरह ग्रेट कर लेंगे। तो मैंने यहाँ पे ना अदरक और हरी मिर्च दोबारा से इसमें ऐड नहीं किया है, स्टार्टिंग में ही मैंने बैटर में डाल दिया था, आप चाहें तो यहाँ पे दोबारा भी डाल सकते हैं। अब इसके बाद हम गैस पे रखेंगे एक कढ़ाई या फिर पैन और उसमें डालेंगे दो चम्मच भर के cooking ऑयल। जैसे ही ऑयल अच्छे से गर्म हो जाएगा इसमें हम डाल देंगे आधा चम्मच भर के जीरा और साथ में ही यहाँ पे अब डाल देंगे हम प्याज। तो यहाँ पे प्याज को बहुत हल्का सा हमें ब्राउन करना है, बहुत ज़्यादा ब्राउन नहीं करना है। मतलब जैसे ही ट्रांसलूसेंट हो जाएगा ना उसके बाद हम इसमें धीरे धीरे करके सारी सब्जियाँ ऐड कर देंगे। और अब इसके बाद हम सारी सब्जियों को अच्छे से मिक्स करेंगे और एक दो मिनट के लिए इन्हें ऐसे ही भूनेंगे। और साथ में ही यहाँ पे डाल देंगे थोड़ी सी मटर। तो यहाँ पे अगर आपके पास मटर हो तब आप डाल दें, वरना आप इसे स्किप भी कर सकते हैं। अब इसके बाद इसमें हम कुछ हल्के फुल्के से मसाले ऐड करेंगे। तो यहाँ पे वही मसाले डालेंगे जो हम रेगुलर किचन में यूज़ करते हैं। तो यहाँ पे थोड़ा सा नमक डालेंगे, थोड़ा सा हल्दी पाउडर, साथ में ही थोड़ी सी लाल मिर्ची और धनिया पाउडर और साथ में ही गरम मसाला। अब इसे ढक्कन ढक के ना एक दो मिनट के लिए और पका लेंगे, जिससे कि सब्जियाँ थोड़ी सी सॉफ्ट हो जाएँगी। और जैसे ही थोड़ी सी सब्जियाँ सॉफ्ट हो जाएँगी हम गैस की फ्लेम को बंद कर देंगे और इसमें हम थोड़ा सा आमचूर पाउडर और मिक्स कर देंगे। और देखिए इधर बैटर भी हमारा रेस्ट कर चुका है। अब इसमें हम डालेंगे वन बाई फोर चम्मच भर के बेकिंग सोडा और अच्छे से इसे फेंट लेंगे। तो यहाँ पे अच्छे से आप कम से कम एक दो मिनट के लिए इसे अच्छे से विस्क कर लें, जिससे कि बैटर थोड़ा सा फ्लफी हो जाएगा और नाश्ता बहुत ही बढ़िया से सॉफ्ट बनेगा। अब यहाँ पे इसे बनाने के लिए गैस पे रखेंगे इस तरह का पैन और उसे ऑयल से ग्रीस कर लेंगे। इसमें डालेंगे आधा चम्मच राई दाना, आधा चम्मच जीरा, साथ में ही आधा चम्मच भर के सफ़ेद तेल। दो से चार करी पत्ते ऐड करेंगे और उसके बाद हमने जो बैटर बना के रखा है ना उसमें से आधा बैटर हम इस पर अभी फैला देंगे। तो चारों तरफ आप अच्छे से बैटर को स्प्रेड कर दें।
या फिर आप यहाँ पे ऐसा भी कर सकती हैं कि बैटर को आप दो पार्ट में इक्वल डिवाइड कर लें और एक पार्ट को आप यहाँ पे अच्छे से स्प्रेड कर दें और जो पार्ट बच जाएगा ना उसे हम बाद में यूज़ करेंगे। और इसे ढक्कन से ढक के हम दो सेकंड के लिए पका लेंगे। इतने में ये ऊपर से ड्राई हो जाएगा। उसके बाद हमने जो फिलिंग बना के रखी है ना सब्जियों वाली, वो सारी फिलिंग हम इस पर डाल देंगे और बढ़िया से चारों तरफ से फैला देंगे। और जैसे ये फिलिंग हमारी अच्छे से फैल जाएगी ना, तब इसके ऊपर हम वापस से डालेंगे बैटर। जो हमने बचा के रखा है वो सारा बैटर आप इसके ऊपर डाल दीजिए और बढ़िया से सब्जियों को कवर कर दीजिए। तो ये वाला नाश्ता फ्रेंड्स बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनता है और मुझे पूरी उम्मीद है कि आपने इस तरह ये नाश्ता कभी बनाकर नहीं खाया होगा। तो एक बार आप कच्चे चावल से ये नाश्ता ज़रूर बना के देखिए, बहुत जल्दी बन जाता है। अगर आपको कभी समझ में ना आए क्या बनाना है नाश्ते में, तब फटाफट से आप एक कप चावल से ये रेसिपी बना सकते हैं और घर में सभी को बहुत अच्छी लगेगी। तो देखिए यहाँ पे जो बचा हुआ बैटर था ना, उसे भी मैंने सब्जियों के ऊपर डाल दिया है। अब वापस से इसे बिल्कुल इक्वल कर देंगे और ढक कर इसे थोड़ी देर के लिए फिर पका लेंगे। और जैसे ही ये थोड़ा सा ड्राई हो जाएगा ना, तब इस पर हम डाल देंगे थोड़ा सा cooking ऑयल और वापस इसे ढक्कन से ढक देंगे, बस एक दो सेकंड के लिए और पका लेंगे। उसके बाद हम इसे इस तरह प्लेट में निकाल लेंगे और इस तरह ना पैन में एक बार हम ऑयल को और ग्रीस करेंगे और इसे पलट देंगे। तो ये आपके हाथों पे ना बिल्कुल भी नहीं चिपकेगा, बहुत इजीली रिमूव हो जाता है। क्योंकि चावल से बना हुआ है तो एकदम ही ये सेट हो जाता है, लेकिन खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी लगता है फ्रेंड्स। तो देखिए इस तरह से पलट लेंगे। अब दोनों साइड ना इसे अलट पलट के अच्छा सा कलर आने तक मीडियम टू लो फ्लेम पे इसे हम पका के तैयार कर लेंगे। तो तीन चार मिनट बाद नाश्ता जो है बनके बिल्कुल तैयार हो गया है। दोनों साइड मैंने इसे बढ़िया से सेक लिया है। अब इसे इस तरह हम निकाल लेंगे एक बोर्ड पे और इसके बाद हम इसकी ना कटिंग कर लेंगे। तो जैसे कि हम पिज़्ज़ा की स्लाइस बनाते हैं ना छोटी छोटी सी, बस उसी शेप में इसे कट कर लेंगे और फिर इसे गर्मा गर्म हम चटनी के साथ सर्व करेंगे। वैसे अगर आप चटनी ना बनाना चाहें ना, तब भी ये नाश्ता बहुत ज़्यादा टेस्टी लगता है, क्योंकि अंदर ढेर सारी सब्जियों की चटपटी सी स्टफिंग है, तो उसकी वजह से नाश्ता काफ़ी अच्छा लगता है। बट अगर आप चटनी बना लेंगे तो नाश्ता और भी ज़्यादा टेस्टी लगेगा। तो देखिए यहाँ पे पिज़्ज़ा कटर की मदद से मैंने इसे कट कर लिया है और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि नाश्ता हमारा कितना कितना ज़्यादा क्रिस्पी बना है और अंदर से आप इसकी स्टफिंग भी देख सकते हैं, बहुत ही बढ़िया लाजवाब बन के तैयार होता है फ्रेंड्स। तो एक बार आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा और मुझे पूरी उम्मीद है कि आपको आज की ये रेसिपी ज़रूर पसंद आई होगी। अगर वीडियो आपको ज़रा भी पसंद आई हो तो प्लीज़ प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर करके चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। तो चलिए यहाँ पे मैंने प्लेटिंग भी कर ली है, चटनी भी लगा ली है, अब साथ में थोड़ी सी केचप भी रख लेंगे। वैसे आपको आज की वीडियो कैसी लगी ये मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो चलिए यहाँ पे नाश्ता जो है वो थोड़ा सा ठंडा हो गया है, इसे उठा के ना आपको बिल्कुल पास से दिखा देती हूँ और अंदर आप इसकी स्टफिंग देख सकते हैं कितनी ज़्यादा बढ़िया आई है।
चलिए इसे तोड़ के भी दिखा देती हूँ। ऊपर से बहुत ज़्यादा अच्छे से क्रिस्प हो जाता है और अंदर से ना सब्जियों की वजह से काफ़ी सॉफ्ट रहता है। तो एक बार आप इसे ज़रूर बना के ट्राई कीजिएगा। तो चलिए दोस्तों, मैं आपसे मिलती हूँ इसी तरह की एक और नई वीडियो में नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए bye bye and take care.